Hello दोस्तों, मेरा नाम है सौरभ, TechToTech channel में आपसे का स्वागत है। तो दोस्तों आज मैं इस वीडियो में ये cosmic byte laptop cooling pad का unboxing करने वाला हूं और इसका रिव्यू देने वाला हूं। दोस्तों आपको ये cooling pad Amazon पे 1200 के अंदर मिल जाएगा। मुझे ये 981 में मिल गया है। लाइटनिंग डील चल रहा था तो उसी वक्त मैंने परचेस कर लिया है। तो आप चेक करके देख सकते हैं कितना प्राइस है इसका। मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन पे लिंक दे दिया है, वहां से आप चेक कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं, पर उससे पहले let's roll the intro. तो जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने ये Amazon से परचेज़ किया है। तो अगर आप ये प्रोडक्ट बाय करना चाहते हैं तो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन पे लिंक दे दिया है, वहाँ से आप परचेज़ कर सकते हैं। तो चलिए अभी जल्दी से इस रैप को हटा देते हैं। तो यहाँ पे आप प्राइस देख सकते हैं 981। तो ये रहा हमारा बॉक्स। तो अभी बॉक्स को ओपन करने से पहले इसका थोड़ा ओवरव्यू दे देते हैं। यहाँ पे ऊपर देख सकते हैं कॉस्मिक बाइट का ब्रांडिंग है, यहाँ पे एस्ट्रॉइड मॉडल नंबर लिखा हुआ है। यहाँ पे देखिए 5 कूलिंग फैंस है, यहाँ पे पिक्चर में देख सकते हैं दोनों कलर्स में आता है। और यहाँ पे देख सकते हैं USB powered, और यहाँ पे अप टू 17.3 इंच लैपटॉप को ये सपोर्ट करता है। अभी पीछे की तरफ देख लेते हैं। पीछे की तरफ यहाँ पे देख सकते हैं 3 पिक्चर्स दिया गया है और यहाँ पे देख सकते हैं कलर ब्लू है और यहाँ पे मेड इन चाइना लिखा हुआ है। और यहाँ पे कुछ फीचर्स वगैरह दिया हुआ है। फीचर्स मैं आपको धीरे धीरे सब बता दूंगा। यहाँ पे स्पेसिफिकेशन आप देख सकते हैं। यहाँ पे fan का स्पीड दिया हुआ है, यहाँ पे कौन से मटेरियल से बना है वो देख सकते हैं। यहाँ पे ABS plus metal, यहाँ पे प्रोडक्ट का साइज, fan साइज यहाँ पे सब देख सकते हैं। यहाँ पे वोल्टेज देख सकते हैं 5 वोल्ट, करंट और पावर यहाँ पे सब देख सकते हैं। और यहाँ पे देखिए वारंटी देख सकते हैं आप, 1 साल का वारंटी है। और यहाँ पे देखिए MRP लिखा हुआ है 1699, लेकिन आपको प्राइस मैंने दिखा दिया। और यहाँ पे एड्रेस वगैरह कंपनी का सब दिया हुआ है। तो चलिए दोस्तों अभी बॉक्स को ओपन कर लेते हैं। तो बॉक्स ओपन करते ही यहाँ पे देख सकते हैं हमारा मेन प्रोडक्ट बबल रैप से प्रोटेक्टेड है। तो इसे अभी ओपन कर लेते हैं, लेकिन यहाँ पे ऊपर एक यूजर मैनुअल दिया गया है, अभी इसको ओपन कर लेते हैं। और बॉक्स के अंदर और कुछ नहीं है तो बॉक्स को भी साइड कर देते हैं। तो दोस्तों ये रहा हमारा मेन प्रोडक्ट, कॉस्मिक बाइट का ब्रांडिंग है। यहाँ पे देख सकते हैं 5 fan है टोटल। यहाँ पे ये 4 फैंस 80 mm का है और ये बड़ा सा fan 140 mm का है। और ये फैंस दोस्तों एयर को ब्लो करता है, नीचे से एयर आता है और ऊपर से ब्लो करता है। तो यहाँ पे राइट साइड पे देख लेते हैं। राइट साइड पे यहाँ पे देख सकते हैं 2 USB port दिया गया है। यहाँ पे fan का स्पीड एडजस्ट करने के लिए 2 स्क्रॉलिंग व्हील्स या रोटेबल बटन्स दिया गया है। यहाँ पे डिजाइन देख सकते हैं। लेफ्ट साइड पे कुछ नहीं है। यहाँ पे पीछे की तरफ आते हैं। पीछे की तरफ यहाँ पे देख सकते हैं 5 fan बहुत ही आसानी से दिख जाता है। तो यहाँ पे एक चीज दिया गया है, आपको दिखा देता हूँ खोल के। ये पुल करने से ये देखिए दोस्तों, ये एक चीज़ निकल के आता है, इसे यहाँ पे लैपटॉप स्टॉपर बोल रहा है। तो इसका काम क्या है आपको दिखा देते हैं। इसको यहाँ पे लगाना पड़ेगा। तो इस साइड पे आपको यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे एक कट है या होल है, इसको यहाँ पे प्रेस करना पड़ेगा। यहाँ पे देखिए दोस्तों, ये कट से आवाज़ आया और ये लग गया। तो यहाँ पे लैपटॉप जब रहेगा तो स्लिप नहीं होगा, यहाँ पे अटक जाएगा, तो इसलिए इसको लैपटॉप स्टॉपर बोल रहा है। तो पीछे की तरफ फिर से आते हैं दोस्तों, यहाँ पे ऊपर की तरफ देख सकते हैं दोस्तों, यूएसबी केबल बहुत अच्छी तरह से लगा हुआ है। ये ओपन कर लेते हैं अभी। तो यहाँ पे देख सकते हैं USB to USB cable दिया गया है। क्वालिटी बहुत ही अच्छा है, ब्रेडेड केबल है, आसानी से डैमेज नहीं होगा। तो बहुत अच्छा केबल दिया गया है, बहुत लंबा नहीं है, लंबा ज़रूरत भी नहीं है, तो ठीक ठाक ही लेंथ है केबल का। तो और एक चीज़ दिखा देते हैं दोस्तों, यहाँ पे स्टैंड देख सकते हैं, यहाँ पे दोनों तरफ स्टैंड दिया गया है, ऐसे आप स्टैंड दे सकते हैं। थोड़ा सा ऊपर हो गया है देखिए दोस्तों। अगर आप और भी हाइट बढ़ाना चाहते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, 7 एडजस्टेबल सेटिंग दिया गया है हाइट बढ़ाने के लिए। यहाँ पे ऐसे आपको सेटिंग करना पड़ेगा। तो यहाँ पे देखिए अटक गया है अभी, इस तरफ भी कर देते हैं तो ये भी अटक गया है। तो ऐसे देखिए हाइट बहुत बढ़ गया है। तो इसमें से कोई भी आप हाथों में से कोई भी हाइट चूज कर सकते हैं। और पीछे की तरफ यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे रबर पैडिंग दिया गया है ग्रिप के लिए, यहाँ पे चारों जगह पे दिया गया है। इस cooling pad का सिर्फ ये पोर्शन यहाँ से लेकर यहाँ तक ये पोर्शन सिर्फ मेटल का है, बाकी सभी जगह पे प्लास्टिक का यूज किया गया है। और प्लास्टिक बहुत ही अच्छा क्वालिटी का है दोस्तों, चीप नहीं लग रहा है, अच्छा क्वालिटी का है। तो दोस्तों अभी इसको लैपटॉप के साथ कनेक्ट करके दिखा देते हैं। मेरे पास एक 15.6 इंच का लैपटॉप है। देखिए दोस्तों ये चालू हो गया है, आपको नज़दीक से दिखा रहा हूँ। ये देखिए दोस्तों, अभी तो 3 fan चल रहा है, 2 fan नहीं चल रहा है, तो इसमें घबराने की कोई बात नहीं है। बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे ये ऑफ रहता है, इससे आपको ऑन करना पड़ेगा। ऊपर वाला जो बटन है इससे ये 3 fan चलता है और नीचे वाला जो बटन है इससे ये 2 fan चलता है। तो अभी नीचे वाला 2 fan ऑन कर देता हूँ। ये देखिए दोस्तों, ऑन करते ही ये 2 fan अभी चल रहा है। तो इसका स्पीड भी बढ़ा सकते हैं अभी। ये देखिए दोस्तों, अभी सभी फैंस फुल स्पीड में चल रहा है। तो यहाँ पे हाथ नज़दीक पे ले जाते ही एक फील कर रहा हूँ कि अच्छा हवा आ रहा है। तो फुल स्पीड देने के बाद थोड़ा सा हवा का आवाज़ आता है। अभी देखिए दोस्तों, यहाँ पे लैपटॉप अगर यहाँ पे रखूंगा तो लाइट्स आपको नहीं दिखेगा, ये नीचे दब जाता है। और यहाँ पे देखिए दोस्तों, लैपटॉप स्टॉपर इस लैपटॉप का पूरा सेम सेम आ गया है। अगर आपका लैपटॉप थोड़ा मोटा है तो ये लैपटॉप स्टॉपर ठीक से काम नहीं भी कर सकता है, क्योंकि यहाँ पे देखिए मेरा लैपटॉप बहुत ही थिन है तो इसमें हो जा रहा है। तो अगर आपका लैपटॉप थोड़ा मोटा है तो आप एक काम कर सकते हैं, यहाँ पे आप इसको दूसरी तरफ भी लगा सकते हैं। आपको ऐसे ओपन करना है, इसको आप दूसरी तरफ ऐसे भी लगा सकते हैं। ऐसे लगाएंगे तो थोड़ा और ऊंचा हो जाएगा।
यहाँ पे देख सकते हैं और भी बहुत ऊंचा हो गया है। तो अभी दोस्तों फैंस का LED light आपको अच्छी तरह से दिखाने के लिए सभी लाइट्स ऑफ करके आपको दिखा देते हैं कि कैसा लाइट्स प्रोवाइड करता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों सभी लाइट्स मैंने ऑफ कर दिया है। ये पांचों LED lights बहुत अच्छी तरह से ग्लो कर रहा है। तो अभी देखिए दोस्तों मैंने यहाँ पे 15.6 इंच का लैपटॉप रखा है। तो यहाँ पे दोनों साइड पे अभी भी जगह है, तो 17 इंच लैपटॉप यहाँ पे आसानी से आ जाएगा। यहाँ पे दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे इतना सा अभी जगह है। तो आपको पीछे की तरफ भी दिखा देता हूँ कि कितना पीछे आ रहा है ये 15.6 इंच लैपटॉप। यहाँ पे देख सकते हैं 15.6 इंच लैपटॉप ये बाहर आ गया है। तो 17 इंच लैपटॉप और भी थोड़ा बाहर चला जाएगा। और इस cooling pad का एक और अच्छा फीचर है दोस्तों, आपको बता देता हूँ। यहाँ पे आपको दिखा था कि दो USB port है, तो एक USB port तो यहाँ पे लैपटॉप के साथ कनेक्ट होता है, दूसरा USB port अभी भी खाली है। तो इस USB port से आप कोई भी दूसरा USB device जैसे कि पेन ड्राइव वगैरह, USB hub, कुछ भी आप लगा सकते हैं। इस cooling pad का और एक अच्छा फीचर है दोस्तों, वो आपको बता देते हैं। जैसे कि अभी आप देख रहे हैं ये cooling pad अभी लैपटॉप के साथ कनेक्ट है, तो पांचों fan चल रहा है, मतलब इस लैपटॉप से पावर ये ले रहा है। तो अगर आप चाहते हैं कि दूसरा कोई जगह से ये पावर ले तो ये भी हो सकता है दोस्तों, आपको दिखा देते हैं। जैसे कि ये मेरे पास 5 वोल्ट 2 एम्पेयर का एक एडाप्टर है, तो इससे आप डायरेक्ट करंट पे दे के इस cooling pad को पावर अप कर सकते हैं। बेल्किन का मैं सर्ज प्रोटेक्टर यूज कर रहा हूँ, यहाँ पे कनेक्ट कर देता हूँ। यहाँ पे देखिए दोस्तों ये चल रहा है। तो अभी आप अपना लैपटॉप यहाँ पे रख के लैपटॉप को कूल कर सकते हैं। तो अभी देखिए ये लैपटॉप से पावर नहीं ले रहा है। एक चीज का जरूर ध्यान रखिएगा दोस्तों, 5 वोल्ट का ही एडाप्टर होना चाहिए। तो दोस्तों अभी आपको दिखा देते हैं कि cooling pad का नॉइस कितना आ रहा है। यहाँ पे अभी फुल स्पीड पे चल रहा है ये फैंस, यहाँ पे देख सकते हैं लगभग ये 58 dB to 61 dB तक चल रहा है। यहाँ पे छोटा fan भी दिखा देता हूँ, छोटा fan ज्यादा नॉइस कर रहा है। ये नॉर्मल बात है क्योंकि छोटा fan ज्यादा स्पीड से घूमता है। यहाँ पे देखिए छोटा fan 75 तक चला गया। तो अभी fan का स्पीड कम कर देते हैं। अभी देखिए सभी फैंस ऑफ कर देने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं 38 40 तक जा रहा है। तो दोस्तों अभी मेन जो चीज़ है वो टेस्ट कर देते हैं, जो है cooling test. यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने प्रीमियर प्रो CC 2019 open किया है। यहाँ पे एक प्रोजेक्ट फाइल है छोटा सा, लगभग 2 मिनट 40 सेकंड का। इसको रेंडर करूंगा। पहले तो रेंडर करूंगा cooling pad ऑफ करके। यहाँ पे देखिए प्लग इन अभी नहीं है, यहाँ पे cooling pad चल नहीं रहा है, आप देख सकते हैं। तो ऐसे अभी एक टेस्ट करूंगा, उसके बाद ये प्लग इन करके cooling pad ऑन करके एक टेस्ट करके दिखाऊंगा आपको। टेम्परेचर यहाँ पे देख सकते हैं 56 डिग्री और मैक्सिमम 75 डिग्री तक गया है। और यहाँ पे देख सकते हैं CPU कितना यूज हो रहा है टास्क मैनेजर से। तो अभी चलिए रेंडरिंग चालू करते हैं।
यहाँ पे देखिए दोस्तों रेंडरिंग चालू हो गया है। यहाँ पे CPU usage और टेम्परेचर देख सकते हैं। हाईएस्ट टेम्परेचर यहाँ पे देख सकते हैं 96 डिग्री और अभी 85 डिग्री है, 83। और यहाँ पे GPU temperature देख सकते हैं 76 डिग्री, 79 तक मैक्सिमम गया था। ये तो 83 कंटिन्यू आ रहा है, 84, 85। तो दोस्तों मैक्सिमम टाइम मैं देख रहा हूँ 81 टू 85 ऐसा टेम्परेचर हो रहा है। कभी कभी 79, 80 तक जा रहा है। तो रेंडरिंग ख़त्म हो गया है दोस्तों। रेंडरिंग ख़त्म होते ही अभी टेम्परेचर डाउन हो रहा है। तो अभी थोड़ा लैपटॉप को बंद रखेंगे, लैपटॉप को ठंडा होने देंगे। उसके बाद ये fan cooling pad on करके आपको फिर से टेस्ट करके रेंडरिंग करके दिखाएंगे। तो दोस्तों अभी मैं इसको प्लग इन कर देता हूँ। यहाँ पे देखिए सभी फैंस चल रहा है और सभी फैंस फुल स्पीड में चल रहा है। तभी फिर से सेम टेस्ट करके आपको दिखा देता हूँ। ये सॉफ्टवेयर मैंने बंद कर दिया था, उसके बाद फिर से चालू किया है। अभी 70 डिग्री मैक्सिमम दिखा रहा है, अभी 44 45 डिग्री प्रेजेंट टेम्परेचर दिखा रहा है। तो चलिए अभी फिर से वही टेस्ट शुरू करते हैं। अभी देखिए दोस्तों रेंडरिंग चालू हो गया है। यहाँ पे मैक्सिमम टेम्परेचर 95 डिग्री सेंटीग्रेड दिखा रहा है। तो बिना cooling pad पे यहाँ पे 96 डिग्री गया था। अभी देखिए दोस्तों यहाँ पे टेम्परेचर 78, 79, 77, 76, 79, 77। तो मैक्सिमम 70 के घर में रह रहा है ये विदाउट cooling pad. यहाँ पे 81 टू 85 ऐसा कुछ था हर वक्त, लेकिन यहाँ पे मैक्सिमम देख रहा हूँ 81 तक जा रहा है। अभी 87 चला गया था। मैक्सिमम टाइम 70 के घर में रह रहा है, 78, 79। तो दोस्तों इससे पता चलता है कि ह्यूज डिफरेंस आपको नहीं देखने को मिलेगा, 4 से 5 डिग्री सेंटीग्रेड का इतना ही डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा। तो दोस्तों रेंडरिंग कंप्लीट हो चुका है। तो दोस्तों ये cooling pad कुछ दिन यूज़ करने के बाद और सब कुछ टेस्ट करने के बाद यही बोलना चाहता हूँ कि दोस्तों ये cooling pad अगर आप यूज़ करेंगे तो ह्यूज डिफरेंस नहीं आएगा, 4-5 डिग्री का ही डिफरेंस आ रहा है। तो ये भी कम नहीं है, क्योंकि इंडिया में गर्मी के टाइम पे बहुत ही, खास करके मैं तो कोलकाता में रहता हूँ, गर्मी के टाइम पे यहाँ पे टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो तभी वीडियो एडिटिंग करने के वक्त लैपटॉप बहुत गर्म हो जाता है दोस्तों, काम नहीं कर पाता हूँ। तो उस टाइम ये cooling pad अच्छा काम पे आएगा। और दोस्तों ये बहुत ही बजट फ्रेंडली cooling pad है, ज़्यादा प्राइस भी नहीं है। इस बजट के हिसाब से जितना कूलिंग दे रहा है ठीक ही है। तो दोस्तों अगर आप ये cooling pad परचेस करना चाहते हो तो नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन पे लिंक दे दिया है, वहां से आप परचेस कर सकते हैं। और ये वीडियो में जो जो गैजेट्स का मैंने यूज़ किया है सबका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन पे दे दिया है, आप वो सब भी चेक कर सकते हैं। तो वीडियो इतना तक ही दोस्तों। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो please press the like button, अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। इसके बारे में कोई सवाल हो तो आप नीचे कॉमेंट सेक्शन में जरूर पूछ सकते हैं और मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस मैं लाता रहूंगा। तो thank you दोस्तों, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए take care, stay positive and stay creative.
Hello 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 hello. আচ্ছা, ভিডিও বানাতে বানাতে সকাল হয়ে গেল যে। বিশাল আওয়াজ তো। पहले इसको डिस्कनेक्ट, খুলে ही যাচ্ছে যে, উফ শেষ আর হয় না।